Hello everyone, welcome to YesAcademy. आज इस वीडियो में वर्तमान में कौन क्या है उसके बारे में जानेंगे कि लेटेस्ट अपॉइंटमेंट कौन-कौन हुए हैं और किस पद पे बने हुए हैं। इस वीडियो में टोटल थर्टी क्वेश्चन होंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोगों का एग्जाम होने वाला है तो यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही मददगार साबित होगी। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वीडियो को आप लोग जल्दी से देख पाएंगे। और जो लोग चैनल पर पहले से बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि और लोग चैनल से जुड़ सकें, अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा सकें। तो चलिए देखते हैं लेटेस्ट अपॉइंटमेंट कौन-कौन किसका किसका हुआ है। पहला क्वेश्चन है, किसे श्रम रोजगार मंत्रालय का नया सचिव नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अपूर्व चंदा को। क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, इंडियन बैंक एसोसिएशन आईबीए का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राजकिरण राय को इंडियन बैंक एसोसिएशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, आप लोग को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किसे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी बीसीएएस का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा option B M A Ganapati को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, Indian post payment bank यानी आईपीपीबी के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा option A J Venkat Ramu. Option A आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा option B M Rajeshwar Rao. क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रीय मानवाधिकार यानी एनएचआरसी का आयोग का महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बिंबाधर प्रधान को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का महासचिव नियुक्त किया गया है। चलिए आप लोगों से एक बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन है? आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर बताइए। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? महासचिव तो बिंबाधर प्रधान है, लेकिन अध्यक्ष कौन है? आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए, उनका नाम आप लोगों को कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, किसे रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति का नया सदस्य नियुक्त किया गया है?
क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर होगा ऑप्शन डी। क्या होगा? ऑप्शन डी आप लोगों का राइट आंसर होगा। सदस्य नियुक्त किया गया है किसको किसको? जयंत आर वर्मा, असीमा गोयल और शशांक भिड़े को रिजर्व बैंक मौद्रिक नीति की समिति का नया सदस्य नियुक्त किया गया है। आप लोग याद रखना, ऑप्शन डी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, आलोक वर्मा को किस राज्य के लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हरियाणा राज्य सरकार का लोक सेवा आयोग का सदस्य अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, पीपल्स अलायंस के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? पीपल्स अलायंस के नए अध्यक्ष बने हैं फारूक अब्दुल्ला। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option B. Next question है क्वेश्चन नंबर टेन, आरबीआई के द्वारा किस बैंक के चेयरमैन आर के छिब्बर का कार्यकाल छह महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर बैंक का। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय वर्धन किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने हैं? विजय वर्धन किस राज्य के मुख्य सचिव बने हैं? ये बने हैं हरियाणा राज्य सरकार के। ऑप्शन सी आप लोगों का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है question number twelve, association of mutual fund in India A M F I का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी नीलेश शाह को association of mutual fund in India का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मनोज कुमार भारती को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इंडोनेशिया का। क्या होगा? Option C. एक आप लोगों से एक बार और रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंडों के साथ जरूर इसको वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि और लोग चैनल से जुड़ सके। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, जयजीत सिंह को किस राज्य में एटीएस यानी एंटी टेररिज्म स्क्वाड का प्रमुख नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है महाराष्ट्र राज्य सरकार का, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. Question number fifteen है, देश की पहली महिला ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर पीठासीन अधिकारी कौन बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप लोग इसको जरूर याद रखना है। जहां पे पहली लग जाए वो क्वेश्चन तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। ये नियुक्त किया गया है ऑप्शन कौन सा आंसर होगा इसका? होगा ऑप्शन ए मोनिका दास को नियुक्त किया गया है। कहाँ का? बिहार राज्य सरकार में चुनाव हो रहा है, वहां का पीठासीन अधिकारी नियुक्त किया गया है। आप लोग को याद रखना है, मोनिका दास इनका नाम है। ये क्वेश्चन जरूर आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सुशील कुमार सिंघल को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है सोलोमन द्वीप का, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक कौन बने हैं?
ये बने हैं मनोज कुमार। ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, किस देश में प्रदीप कुमार रावत को भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है ऑप्शन डी आप लोग का राइट, नीदरलैंड में। ऑप्शन ए आप लोग का राइट, सॉरी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, डॉक्टर नीना मल्होत्रा को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है ऑप्शन ए सैन मरीनो का। ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number twenty, Tata communication company के नए सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन बने हैं? ये बने हैं ऑप्शन डी कबीर अहमद शाकिर को टाटा कम्युनिकेशन कंपनी के सीएफओ ऑफिसर बने हैं। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, किसे FTI film and television institute of India governing council का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है शेखर कपूर को, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. Question number twenty two है, महिंद्रा ग्रुप ने अपना वाइस प्रेसिडेंट किसे नियुक्त किया है? महिंद्रा ग्रुप ने किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया है मोहित कपूर को। किसे? मोहित कपूर को अपना वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया। कौन? महिंद्रा ग्रुप ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, देवयानी उत्तम खोबरागड़े को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है ऑप्शन डी कंबोडिया का। कहाँ का? कंबोडिया का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, किस दोपहिया वाहन कंपनी ने बी एस धनोवा का स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है? किसे नियुक्त किया है? ये नियुक्त किया है हीरो मोटर कॉर्प, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, राहुल श्रीवास्तव को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अल्बानिया का। क्या होगा? ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसका राइट आंसर होगा option B Vishal V Sharma को। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन है, एनटीपीसी के सीएमडी का कार्यकाल बढ़ाया गया, इनका नाम क्या है? इनका नाम है गुरदीप सिंह, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर होगा। क्या हुआ? गुरदीप सिंह। क्वेश्चन ट्वेंटी एट है, अंतर्राष्ट्रीय वेटलिफ्टिंग महासंघ यानी आईडब्ल्यूएफ का अंतरिम अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है ऑप्शन डी माइकल ईरानी को।
क्वेश्चन नंबर 29 है, दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ यानी डीडीसीए का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये हुआ है नियुक्त, इनका चयन हुआ है रोहन जेटली। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर हो क्या होगा? Option D. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30 और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, federation of India fantasy sports यानी आई एफ आई एफ एस का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है बिमल जुल्का को। किसे? बिमल जुल्का को। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। तो ये रही आज की वीडियो। वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।